Aaj ki Charchaa में आपका स्वागत है। मैडम का नया व्लॉग आया और बहुत सही टाइम पर आया, यानी जिस दिन परफॉर्मेंस डे है उस टाइम ही उनका व्लॉग आया है। और ये देखो कि इस वाले व्लॉग में कोई भी पहले की शूटिंग नहीं है, यानी क्लिपिंग नहीं है कि मैंने थोड़ा थोड़ा शूट करके रख लिया, ऐसा कर लिया। लग, लगातार देखा जाए तो छठे दिन ये व्लॉग आया है। तो जो हम इनको कहते हैं आलसी मैडम, तो सेम है, कोई ना शूट किया है ना कुछ किया है, आज व्लॉग डाला है। क्यों व्लॉग डाला है वो तो बहुत क्लियर है, क्योंकि परफॉर्मेंस डे है तो डेफिनेटली वो याद दिलाने के लिए वो किया गया है। और उसमें भी सबसे पहले देखा जाए तो सारा व्लॉग दिखाने के बाद में लास्ट में जनाब को दिखाया है। और वर्डिंग क्या है, वर्डिंग ये है, जनाब आ गए हैं, बहुत थके हुए हैं और चोट लगवा कर आए हैं। बिल्कुल ऐसे ही जैसे कि मम्मियाँ कहती हैं ना, आज आ गया है और इतना शैतानी करी इसने सारे दिन और उसके बाद में देखो चोट भी लगा लाया। तो सिमिलरली जो है आज यहाँ पर भी इन्होंने उसी तरीके से कह दिया कि भाई चोट लगा के आए हैं और बहुत थके हुए हैं। कुल मिला के ये है, यहाँ पर रिमार्क ये है कि सिंपैथी वाला जो एंगल है वो डालने की कोशिश है कि भाई ये तो बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, चोट भी लग जाती है इनके, तो अब तो कम से कम बनता है कि उनकी परफॉर्मेंस के ऊपर आपको वोट करना चाहिए और आपको उनको सपोर्ट करना चाहिए। तो ये था मेन पर्पस उनको आज का व्लॉग बनाने का, वरना तो छः दिन से आराम से चल रहा था, घर में सब कुछ हो रहा था और आराम हो रहा था, तो कोई दिक्कत ही नहीं थी। और इस बार तो कोई वहाँ पे सेट पे कुछ गया भी नहीं, और गया हो तो हमें पता नहीं, शायद हो सकता है कि कुछ ना कुछ बाहर से मंगा कर, जैसा कि वो करती हैं, बाहर से मंगा कर पैक करके भेज दिया गया हो, लेकिन कोई न्यूज़ तो है नहीं इस तरह की। अच्छा, अब आते हैं व्लॉग में। व्लॉग में देखिए, सबसे पहले उन्होंने व्लॉग का कंटेंट बनाने के लिए सूट को यूज़ किया कि भाई मेरे पास में दो नए सूट आए हैं, नए सूट वो आए हैं जिनका मैं कपड़ा दे के भूल चुकी हूँ। और यही बात है, इनके पास कपड़ों की इतनी मतलब वो रोज़गारी है, इतना प्रॉब्लम नहीं है, कुछ भी नहीं है, इतना ज़्यादा कपड़ा है कि इनको पता भी नहीं रहता कि इन्होंने कब कौन सा कपड़ा ख़रीदा और वो कहाँ रख दिया है और कहाँ पर है। और वो काफ़ी पहले इन्होंने टेलर के यहाँ दे दिया था। टेलर के यहाँ देने के बाद में एक बार भी उसको रिमाइंड नहीं किया, उसको लिया नहीं, उससे पूछा नहीं, लेने भी नहीं गए। ऐसा थोड़ा नहीं कि आपने दे दिया और उसके बाद में जब उसकी मर्ज़ी आएगी वो बनाएगा और आपके घर भेज देगा। इससे पता लगता है कि आपको इसकी ज़रूरत है या इसकी ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ भी ऐसा ही हुआ है, वो जो सूट है वो आया है, मंगाया नहीं गया है, ना ही उसको मंगवाया गया है कि भाई हमें दे दीजिए वो कहाँ है, या कोई पर्टिकुलर ओकेशन है, या चलो डेली यूज़ के लिए चाहिए, बट ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ ये है कि भाई ये एक एक्स्ट्रा मटेरियल की तरीके से वो आ गया है जो ये भूल गए थे, और अब उसका फ़ोटो शूट करना है, क्योंकि फ़ोटो शूट के लिए साथ साथ जो है इनके पास ज्वेलरी आई है तो एक्चुअली उसका भी रिकमेंडेशन है, उसका भी प्रमोशन है, तो इसलिए दोनों चीज़ें एक साथ हो जाएंगी। तो वो सूट को इन्होंने यूज़ किया उस फ़ोटो शूट के लिए। अब एक कंटेंट बच्चा भी रहता है तो बच्चे को दिखाना ज़रूरी है, तो बच्चे को भी वो दिखाया उन्होंने, लेकिन पता नहीं क्यों जब भी वो उससे बात करती हैं, ये सब करती हैं, तो बच्चा जो है ना कहीं और देख रहा होता है, यानी कि कैमरे को देख रहा होता है और इनकी तरफ कम ध्यान होता है। यानी वो भी आज की डेट में कैमरे को अपना कोई ना कोई रिलेटिव, कोई नियर और डियर समझ चुका है, इसलिए वो हमेशा जो कैमरे को देखता रहता है और बार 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 आप कैमरा लगा के उसको ये आदत डाल रहे हैं। और उस बच्चे के मुंह में उंगली देकर बार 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 चिल्ला रही हैं जैसे वो बाइट कर रहा है, और ये दिखाने की कोशिश कर रही हैं। फिर आंखों का इशारा भी किया है कि देखो देखो ये बाइट कर रहा है। It means वो इश, वो इशारा इस बात के लिए है कि उसके टीथ जो है ना वो दांत आने शुरू हो गए हैं ऐसा। पर मैडम आपने तो अभी से कम से कम जो है दो या तीन महीने पहले कहा था, अब तक तो वो आ गए होंगे, तो अभी कहाँ चले गए फिर वो? अभी दोबारा से मतलब आ रहे हैं, क्या है ये? अपने टारगेट ऑडियंस को कनेक्ट करने के लिए उन्होंने आज चूज़ किया है एक डिश, और वो डिश है पालक गोश्त उन्होंने चूज़ किया है। नॉर्मली देखा जाए तो सबसे ज़्यादा जो सर्दियों में पॉपुलर डिश रहती है मुस्लिम्स में, वो रहती है शलजम गोश्त बनाना, पालक गोश्त बनाना, मतलब कि जो सर्दियों की जो सब्जियां हैं उनके साथ में गोश्त को ट्राई करना और साथ में मक्का की रोटी के साथ ट्राई करना, ठीक है। तो इसलिए उन्होंने पर्टिकुलरली एक ऐसी डिश यूज़ करी, पॉपुलर भी है और मौसम की भी है। तो उन्होंने जो है इस बार जो डिश बनाने का प्रोग्राम किया वो पालक गोश्त का किया। अब वो पालक गोश्त की डिश पे तो हम क्या कमेंट करें, वो उन्होंने बनाया, क्योंकि कुछ भी कह लीजिए खाना वाना बनाने में तो वो तेज़ है और शुरू से उसका एक पैशन रहा है कुकिंग का। तो कुकिंग में तो वो ऐसी बात नहीं है, वो मतलब वो डब्बा नहीं है और ना डब्बे की तरह काम करती है, और कम से कम कुकिंग में तो वो ठीक है। वो बात दूसरी है कि अभी आके चेहरा दूसरा हो गया है कि सम टाइम वो दिखाने के लिए मार्केट की चीज़ों को भी अपना नाम देकर या फिर किसी और की चीज़ बनाई हुई को भी अपना नाम देकर वो आपके सामने पेश करती है। ये एक दूसरा चेहरा है जिसकी वजह से ही सब लोग जो है उसको ट्रोल करते हैं और बोलते हैं। हमें तो लगा था शायद इस बार जो है बनाना ब्रेड जो है यहाँ पर भी बनेगी, क्योंकि उसने बनाना ब्रेड बनाई और कैसी ब्रेड बनाई आप सब लोगों ने देख ही लिया होगा डब्बा ने, क्योंकि वो अंदर से कच्ची थी। उसके बाद में भी वो नेक्स्ट डे उसी ब्रेड को ना दिखाकर वो दूसरी ब्रेड कोई थी जिसको स्लाइसिंग करके और फ़नी को खिला रही है, और वो जो स्लाइसिंग करके खिला रही है वो परफेक्ट जो है उसकी जो टेक्सचर है वो उसका बना हुआ है, उसमें फर्मेंटेशन भी प्रॉपर हुआ है, तो उसमें जाली पूरी तरीके से बन रही है। जबकि इससे पहले इतना क्लोज़ करके उन्होंने वो एक दिन पहले का वो दिखाया था जब उन्होंने बनाया था, तो वो बिल्कुल ऐसा लग रहा था जैसे आटा सा हो, अंदर से अंदर से पूरी तरह से पका भी ना हो। तो हमें लगा था कि जो है ये जो दूसरा जो केक ब्रेड जो खिलाई जा रही है वो ज़रूर जो है मैडम के यहाँ से आई होगी, पर ये तो लगता है कि इन्होंने मार्केट से ही मंगवाई थी और वही वो दूसरे दिन दिखा दिया कि हाँ ये देखो कितनी अच्छी बनी है ये। देखिए डब्बा जी, अगर सीरियस एफर्ट होंगे तो डेफिनेटली क्यों नहीं बनेंगे, सब कुछ बनेंगे। और आप देखो ना, इतने सारे और भी जो व्लॉगर हैं जो कि अच्छे सेलिब्रिटी भी हैं और वो अपने घर के कामों को बड़े नॉर्मल तरीके से करके दिखाते हैं। और दिखाते क्या है, मतलब नॉर्मल तरीके से जैसे होता है वैसे वो उनके शूट्स में आता है। और आपके शूट में जो आता है वो हमेशा यही आता है, फेलियर फेलियर फेलियर। पता नहीं क्यों आप मतलब इस चीज़ को ओवरकम क्यों नहीं कर पा रहे, क्योंकि देखा जाए तो ऐसी कोई भी चीज़ नहीं होती ना सीखी जा सके और उसको दिखाया जा सके। और पता नहीं क्यों मतलब आपने जानबूझकर जानबूझकर वो डायलॉग जो है अपने उससे काटा नहीं, जिसमें आप सब फनी ये कह रहा है कि इसको इसकी मम्मी ने, अम्मी ने कुछ भी नहीं सिखाया है। जहाँ एक और जो है इसकी अम्मी भी इससे परेशान हो रही है कि वो जब भी मुँह उठाए जो है ना किसी भी टाइम में, चाहे रात के दो बजे हो चाहे डेढ़ बजे हो, वहाँ चली आती है। वो प्रॉपर आराम भी नहीं कर पाते, बच्चे भी थोड़ा इरिटेट हो रहे हैं सारे के सारे इस चीज़ से कि रात को इतने बजे आकर आप ये करिए। वो बात दूसरी है कि इतने बजे आकर वो कहेगी कि भाई तो आओ चलो कॉफ़ी पीने चल रहे हैं, आइसक्रीम खा के आएंगे, समथिंग करेंगे, then that is different thing. लेकिन अभी तो सब यही दिखाई देता है कि वो सारे सारे इरिटेट हो रहे हैं और ऊपर से इरिटेट ये जाके वहाँ ये कर भी कर देती है कि गलत गलत काम करती है, फैला देती है, पूरा घर तहस नहस कर देती है। तो इसमें इरिटेट होने वाली तो बात ही है। इतनी इरिटेटिंग चीज़ें वो क्यों करती है, उसे सिर्फ इसका मतलब ये है कि कंटेंट से मतलब है, उससे किसी से फ़र्क नहीं पड़ता किसी के आराम में खलल डल रहा है या कोई कितना परेशान हो रहा है या फिर उसके आप कितना काम बिगाड़ के आते हैं। वो चाहे प्लास्टिक के जो बर्तन हैं उनको गैस के पास रखकर, यानी कि वो केन थी ऑयल की, उसे ख़राब कर देना हो या कुछ भी कर देना हो, उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता और वो सिर्फ और सिर्फ अपने कंटेंट के लिए सब कुछ करती रहती है। पूरे एक हफ्ते की सन्नाटे के बाद में जो ना ये वाला व्लॉग आया है मैडम का, और ना तो जनाब ने कोई व्लॉग डाला और ना ही मैडम ने कोई व्लॉग डाला। अभी देखने वाली बात है कि परफॉर्मेंस जो है ना उनकी कैसी हुई है, क्या हुई है, उसको देखते हैं और उसके बाद में बात करते हैं। ये पॉडकास्ट आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, subscribe कीजिए और शेयर कीजिए। खुश रहिए, अपने लोगों का ख्याल रखिए। Thank you, धन्यवाद, शुक्रिया।